आज के इस लेक्चर में हम लोग जानेंगे step by step stages of civil suit के बारे में। देखिए, किसी भी केस को फाइल करने से पहले हमें सिविल के केस में यह जानना जरूरी है कि कहीं वो केस किसी वजह से बार तो नहीं है, क्योंकि CPC के अंदर बहुत बार सिविल का सूट जो है वो बार हो सकता है, तो उस जगह पे कोर्ट जो है उस सूट को डिसमिस कर सकती है, तो इसलिए हमें कई बार चेक करना पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज कि हमारे क्लाइंट ने मान लीजिए कि हमें जब अपनी स्टोरी बताई, फैक्ट्स बताए, तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि वो केस एक्चुअली में सिविल नेचर का केस है कि नहीं, वो एक्चुअली में सिविल का केस बन भी रहा है कि नहीं बन रहा। क्योंकि जैसा कि हम लोगों को पता है कि हमारे यहाँ सिविल के केसेस के लिए हमारे पास अलग प्रोसीजर है और क्रिमिनल केसेस के लिए हमारे पास अलग प्रोसीजर है। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि वो सिविल का केस है भी कि नहीं, जिसके लिए हम इसमें अप्लाई करेंगे सेक्शन 9 ऑफ CPC को। उसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि ये जो केस हम फाइल करने जा रहे हैं कहीं ये ऑर्डर 9 रूल 9 से बाहर तो नहीं है। हम ये देखेंगे हमारे क्लाइंट ने पहले केस फाइल किया हो और उसके अंदर वो अपीयर ही ना हुआ हो कोर्ट में, जिसके वजह से कोर्ट ने इस सूट को डिसमिस कर दिया हो। तो अगर उस जगह पे सूट डिसमिस हो जाएगा तो वो जो हमारा क्लाइंट होगा वो फ्रेश सूट फाइल करने के लिए बार हो जाएगा एज पर ऑर्डर 9 रूल 9 के हिसाब से। उसके अलावा फिर हम ये भी देखेंगे कि जो केस हम फाइल करने जा रहे हैं कहीं ये लिमिटेशन से बाहर तो नहीं है, कहीं इसके अंदर समय सीमा निकल तो नहीं गई है, तो फिर हम इसके अंदर लिमिटेशन एक्ट को लागू करके देखेंगे। उसके अलावा हमें अगर ये बात पता चल जाती है तो बहुत अच्छा है कि कहीं ये केस रेस जुडिकाटा से बाहर तो नहीं है एज पर सेक्शन 11। ऐसा तो नहीं है ये कि ये जो मैटर इसके अंदर directly and substantially in issue है ये ऑलरेडी डिसाइड हो चुका है। उसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि कहीं ये ऑर्डर टू रूल टू से बाहर तो नहीं है। ऑर्डर टू रूल टू से केस कब बार होता है कि मान लीजिए कि जब आपने कोई सूट फाइल किया था, आपके पास एक से ज्यादा उस सूट के अंदर रिलीफ मांग सकते थे आप कोर्ट से, लेकिन आपने नहीं मांगी, मांगी आपने एक ही रिलीफ, तो अब दूसरी रिलीफ के लिए आप दोबारा सूट फाइल नहीं कर सकते हैं, उसमें ऑर्डर टू रूल टू का बार लग जाएगा। इसके अलावा हम सेक्शन 10 को भी अप्लाई करके देखेंगे कि कहीं सेम केस जो है ऑलरेडी कोर्ट के अंदर पेंडिंग तो नहीं है। अब मान लेते हैं कि हम लोगों ने सारे बार्स चेक करे, हमें पता चला कि हमारे क्लाइंट का केस जो है बार नहीं होगा। तो अब उसके बाद जो हमारा दूसरा स्टेप आएगा, अब वो हम पता करेंगे प्लेस ऑफ सुइंग। अब हमें किस कोर्ट में जाके इस केस को फाइल करना है, क्योंकि केस भी अलग-अलग नेचर के होते हैं। टॉर्ट से रिलेटेड केस है, मूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड है। तो इसमें हम क्या करेंगे, सेक्शन 9 के साथ साथ हम इसके अंदर सेक्शन 15 से 20 ए के सेक्शंस जो है CPC को, उनको लागू करेंगे। तो आमतौर पे जनरल रूल क्या है कि अगर कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड है तो जिस जगह पे इमूवेबल प्रॉपर्टी सिचुएट करती है, जिस कोर्ट के ज्यूरिसडिक्शन में, उस कोर्ट के अंदर ज्यूरिसडिक्शन होगा और वहां पे जाके आप सूट को फाइल करेंगे। टॉर्ट से रिलेटेड केस है तो जिस जगह पे कॉज ऑफ एक्शन हुआ है या जहां पे डिफेंडेंट रहता है, ये जनरल रूल्स है कि जिस जगह पे कॉज ऑफ एक्शन हुआ है या जिस जगह पे डिफेंडेंट रहता है उन कोर्ट्स में आप जाके सूट को फाइल कर सकते हैं। तो फिर आप इन सेक्शंस को अप्लाई करके पता करोगे भाई किस कोर्ट में जाएं, वेन्यू क्या होगा, प्लेस ऑफ सुइंग क्या होगी, किस कोर्ट में जाके फाइल करना है, ये करोगे ना, ये आपका दूसरा स्टेप। देखिए अब इसके बाद जो तीसरा स्टेप आता है वो आता है प्रेजेंटेशन ऑफ प्लेंट का।
होगा।
सेक्शन 26 जो है CPC का वो ये कहता है कि सूट जो है वो इंस्टीट्यूट होता है सिविल के केस के अंदर जब हम अपनी प्लेंट को प्रेजेंट करते हैं कोर्ट के अंदर, तब जाके एक सिविल का केस दायर होता है। अब इस प्लेंट के लिए हमें इसके रूल्स पढ़ने पड़ेंगे, इसके कंटेंट्स क्या होंगे प्लेंट के, ये इसके ऑर्डर 7 में बताया गया है। प्लीडिंग्स के रूल्स क्या होंगे, इसके ऑर्डर 6 में बताया गया है। अब प्लेंट के अंदर आपको कौन-कौन सी बातें लिखनी है, कौन-कौन सी नहीं लिखनी है, किन-किन बातों का ध्यान रखना है, वो आपको ऑर्डर 6 ऑर्डर 7 से पता चल जाएगा। देखिए अब मान लीजिए कि हमने अपनी प्लेंट को कोर्ट में प्रेजेंट किया, अब जिस कोर्ट में हम गए वो प्रॉपर कोर्ट नहीं थी, तो उस जगह पे कोर्ट जो है हमें किसी भी स्टेज पे हमारी प्लेंट को रिटर्न कर सकता है अंडर ऑर्डर 7 रूल 10 में। उसके अलावा हमारी जो प्लेंट है वो रिजेक्ट भी हो सकती है अंडर ऑर्डर 7 रूल 11 के अंदर, जिसमें ग्राउंड्स बताए गए हैं कि प्लेंट कब रिजेक्ट हो सकती है। तो अब मान लीजिए कि हमारी प्लेंट रिजेक्ट नहीं होती है, हमारी प्लेंट एडमिट हो जाती है, तो एक बार हमारी प्लेंट एडमिट हो जाएगी। अब उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो सामने वाली पार्टी होगी जिसके अगेंस्ट हमने केस फाइल किया है उसको सम्मन भेजा जाएगा, सम्मन्स टू डिफेंडेंट, जो डिस्कस है ऑर्डर 5 ऑफ CPC के अंदर। तो अब मान लीजिए कि डिफेंडेंट के पास सम्मन भेजा गया। अब जब डिफेंडेंट के पास सम्मन भेजा गया, अब हो सकता है डिफेंडेंट आए ना जिस दिन की डेट लगी हुई है, तो उस दिन कई तरीके के सिनेरियो हो सकते हैं। हो सकता है प्लेंटिफ ना आए, हो सकता है डिफेंडेंट ना आए, हो सकता है दोनों ना आए, हो सकता है डिफेंडेंट आ जाए पर प्लेंटिफ ना आए। तो क्या होगा, तो उसके लिए हम ऑर्डर 9 को अप्लाई करेंगे कि केस के अंदर अब होगा क्या। तो ये डील करता है appearance and non appearance of parties और इनके कॉन्सिक्वेंसेस के ऊपर, जिसके ऊपर हम एक ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं जिसका लिंक हम इस वीडियो के अंदर ड्रॉप। देखिए तो अब appearance and non appearance of parties वाला पार्ट हम लोगों ने देख लिया। अब उसके बाद एक चीज और ध्यान में रखना है, CPC के अंदर सिविल के केसेस के अंदर कोर्ट जो है बहुत सारे इंटरिम ऑर्डर्स पास कर सकता है। इंटरिम ऑर्डर्स को हम लोग सरल से शब्दों में समझ लेते हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल हमने आपके अगेंस्ट केस फाइल किया हुआ है किसी लैंड की ओनरशिप को लेके या उसके पोजीशन को लेके, तो कोर्ट क्या डिसाइड करेगा उस केस के अंदर, उसकी ओनरशिप या उसका पोजीशन।
लेकिन केस चलने के दौरान आपने उसी लैंड पे कुछ कंस्ट्रक्शन करना शुरू कर दिया, या मान लीजिए कि कोई घर था, केस चलने के दौरान आपने उसमें कुछ तोड़फोड़ शुरू कर दी, या ऐसी कोई सूचना मिलती है कि आप उस लैंड का सौदा कर रहे हो, बेचने के चक्कर में हो, या कोई प्रॉपर्टी है कोर्ट के जुरिस्डिक्शन से हटाना चाहते हो, तो उस सूट प्रॉपर्टी को प्रिजर्व रखने के लिए कोर्ट जो है बहुत सारे इंटरिम ऑर्डर्स पास कर सकता है। इंटरिम मतलब कि जो जो इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर्स होते हैं, मतलब कि जो पूरे कॉज को, केस को डिसाइड करने के लिए नहीं पास करे जा रहे हैं, केस को चलने के दौरान बहुत से इंटरवीनिंग मैटर्स आ गए कि वो सूट प्रॉपर्टी पे कुछ कंस्ट्रक्शन करने लग गया, या मकान तोड़ने लग गया, या भागने के चक्कर में है, प्रॉपर्टी डिस्पोज ऑफ करने के चक्कर में है, उसको प्रिजर्व रखने के लिए कोर्ट जो है सूट चलने के दौरान कुछ इंटरिम ऑर्डर्स पास करता है। तो ये स्टेज आ भी सकती है, नहीं भी आ सकती है। तो अब बहुत सारे जो ऑर्डर्स हैं जिनके अंदर कोर्ट जो है इन इंटरिम ऑर्डर्स को पास करता है, जैसे ऑर्डर 24, 25, 26, 38, 39, 40 और 41 में। ठीक है, इन सारे के ऊपर हम ऑलरेडी वीडियोस बना चुके हैं। तो अब मान लीजिए कि इस केस के अंदर कोई इंटरलोक्यूटरी प्रोसीडिंग्स नहीं होती, तो अब जो स्टेज आएगी वो किस चीज की आएगी, रिटन स्टेटमेंट की। यानी जो सामने वाली पार्टी है, डिफेंडेंट है, अब वो अपना जवाब लगाएगी जो हमने प्लेंट कोर्ट में फाइल करी है। जो प्लेंटिफ ने अपनी प्लेंट कोर्ट में फाइल करी है उसका वो जवाब लगाएगी। जो प्लेंट का वो रिप्लाई देती है उसको बोला जाता है CPC के अंदर रिटन स्टेटमेंट। ये ऑर्डर 8 जो है CPC के अंदर डिस्कस है। इसके अंदर डिफेंडेंट जो है अलग-अलग प्लीज ले सकता है, डिफेंसेस ले सकता है, सेट ऑफ क्लेम कर सकता है, काउंटर क्लेम कर सकता है, यानी वो अपने अलग-अलग ऑब्जेक्शन उठा सकता है, डिफेंस ले सकता है, डिनाई कर सकता है प्लेंटिफ के एलिगेशंस को। देखिए, अब जो एट्थ स्टेज हो सकती है एक सिविल केस के अंदर, वो हो सकती है डिस्कवरी एंड इंस्पेक्शन से रिलेटेड। प्लीडिंग्स के ओवर होने के बाद अगर दोनों में से कोई पार्टी को ऐसा लगता है कि सामने वाली पार्टी का जो केस है सही तरीके से क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो हम सामने वाली पार्टी को कंपेल कर सकते हैं कुछ फैक्ट्स को डिस्क्लोज करवाने के लिए या कुछ डॉक्यूमेंट्स को डिस्क्लोज करवाने के लिए। तो ये जो डिस्कवरी होगी ये भी दो तरीके की हो सकती है, डिस्कवरी ऑफ डॉक्यूमेंट्स और डिस्कवरी बाय इंटरोगेटरीज। इंटरोगेटरीज जहां पे आप सामने वाली पार्टीज के पास कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस को सर्व करते हैं जिसका जवाब उसे देना होता है। उसी तरीके से आप कोर्ट में अप्लाई करके सामने वाली पार्टी से उसके किसी डॉक्यूमेंट्स को भी डिस्क्लोज करवा सकते हैं, पर ध्यान रहे वो डॉक्यूमेंट्स एविडेंस नहीं होना चाहिए, बस उसकी इंपॉर्टेंस होनी चाहिए केस के अंदर। उसी तरीके से आप डॉक्यूमेंट्स का इंस्पेक्शन भी कर सकते हो।
ऑर्डर 12 जो है वो एडमिशन के ऊपर डील करता है, यानी कि एक पार्टी दूसरे पार्टी से मान लीजिए कि केस के अंदर कुछ फैक्ट्स या डॉक्यूमेंट या पार्टी खुद से जो है एडमिशन कर सकती है, मान सकती है। तो इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर हम लोगों ने क्या पढ़ा है सेक्शन 58 में कि facts admitted need not be proved. तो अगर आपने फैक्ट्स एडमिट कर लिया तो कोर्ट जो है उसके ऊपर जजमेंट पास कर सकती है ऑर्डर 12 रूल 6 के ऊपर, क्योंकि आपने उस पॉइंट को एक्सेप्ट कर लिया, एडमिट कर लिया। उसके अलावा प्रोडक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट्स, अगर आपने कोर्ट के अंदर कॉपीज फाइल करी है अपने प्लेंट या रिटन स्टेटमेंट के साथ, तो इश्यूज के सेटलमेंट से पहले, इश्यूज के फ्रेम होने से पहले आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो है कोर्ट के अंदर प्रोड्यूस करने होंगे। देखिए अब इसके बाद जो स्टेज आती है वो है नाइन्थ स्टेज। इस स्टेज में कोर्ट देखता है पार्टीज के बीच में क्या एजर्शंस और डिनाइल्स हैं, यानी जो पार्टीज हैं वो कौन-कौन सी बातें एक दूसरे की एडमिट कर रही हैं और डिनाई कर रही हैं। उसके साथ साथ कोर्ट जो है पार्टीज को एग्जामिन करता है अंडर ऑर्डर 10 रूल 2 के अंदर। इतनी चीजें करने के बाद, यानी पार्टीज के एजर्शंस और डिनाइल्स को देखने के बाद, पार्टीज को एग्जामिन करने के बाद, अब कोर्ट क्या करता है, अब एक बहुत ही अहम स्टेज आती है कोर्ट की, वो है फ्रेमिंग ऑफ इश्यूज की। यानी अब इस स्टेज पे कोर्ट जो है पार्टीज के बीच में जो इशू है उसे फ्रेम करता है। ये इश्यूज क्या होते हैं, देखिए पार्टीज अपनी प्लीडिंग्स में बहुत सारी बातें कहती है, बहुत सारी बातें उसी केस चलने के दौरान एडमिट भी कर देती है, डिनाई भी कर देती है। तो इवेंचुअली केस जो है किस चीज को डिसाइड करने के लिए चलेगा, उसके लिए कोर्ट जो है इशू फ्रेम करता है। देखिए अब ये जो फ्रेमिंग ऑफ इश्यूज है ये एक्चुअली नाइन्थ स्टेज का ही पार्ट है, क्योंकि जो नाइन्थ स्टेज हम लोगों ने देखी उसके अंदर कोर्ट जो है पार्टीज के बीच में एजर्शंस, डिनाइल्स को कंसिडर करने के बाद और पार्टीज को एग्जामिन करने के बाद अंडर ऑर्डर 10 रूल 2 में फिर वो एक एक इशू फ्रेम करता है कि पार्टीज के बीच में एक्चुअली में टकराव, एक एक इशू को जो है कोर्ट डिसाइड करता है। इन्हीं के ऊपर हियरिंग चलेगी, फिर, फिर इन्हीं एक एक इशू को प्रूफ और डिसप्रूफ किया जाएगा। देखिए अब केस के अंदर इशू फ्रेम हो गए। अब जब केस के अंदर इशू फ्रेम हो गए तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग जो है अपने गवाहों को बुलाएंगे कोर्ट के अंदर। तो गवाहों को बुलाने का जो प्रोसीजर है वो बताया गया है ऑर्डर 16 के अंदर, यानी summoning and attendance of witnesses, क्योंकि अब इशू फ्रेम हो गए, आप अपने अपने केस को प्रूव करो तो गवाहों को बुलाओ। ऑर्डर 5 के अंदर जो हम लोगों ने सम्मन पढ़ा था वो था सम्मन्स टू डिफेंडेंट। ये ऑर्डर 16 जो है ये है summoning and attendance of witnesses. अब ऑर्डर 16 के अंदर हमें बताया गया है कि हम अपने गवाहों को कोर्ट के अंदर बुलाते हैं, सम्मन भिजवाते हैं कोर्ट के जरिए और उन गवाहों को कोर्ट में बुलवाते हैं। अब ऑर्डर 18 में बताया गया है कि अब उसी केस के अंदर हियरिंग शुरू होती है, यानी अब ट्रायल शुरू हो गया है। अब जब ये ट्रायल शुरू हो गया है तो इसी केस के अंदर गवाह जो है अपनी गवाही देंगे। फिर इसके अंदर वही इंडियन एविडेंस एक्ट का examination in chief, cross examination जो है वो पिक्चर में आ जाएगा। तो अब ये ट्रायल शुरू हो गया है, इसके अंदर हियरिंग शुरू हो गई है। देखिए अब ये हियरिंग चलती है, हियरिंग होने के बाद केस के अंदर जो सबसे फाइनल स्टेज होती है, यानी हियरिंग की फाइनल स्टेज, वो क्या होती है? आर्ग्यूमेंट्स की। केस के अंदर कि जो जज है उसको अपने फेवर में कन्विंस किया जा सके। फिर और इसका ओरल आर्ग्यूमेंट्स होता है, फिर हम रिटन आर्ग्यूमेंट्स कोर्ट के अंदर सबमिट करते हैं, उसके बाद कोर्ट का जजमेंट आता है। देखिए अब इसके अंदर जो ट्वेल्थ स्टेज आई वो स्टेज आई जजमेंट की। जैसा कि हम लोगों ने जाना कि जब आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, आर्ग्यूमेंट्स के बाद अब कोर्ट जो है अपना जजमेंट प्रोनाउंस करता है ओपन कोर्ट। जजमेंट जब प्रोनाउंस हो जाता है उसके बाद पंद्रह दिन के अंदर, फिफ्टीन डेज के अंदर जो है डिक्री को ड्रॉ किया जाता है। देखिए अब जो तेरहवीं स्टेज आएगी एक सिविल के केस के अंदर, इसमें से कुछ स्टेजेस जो है केस चलने के दौरान आ जाती हैं, जैसे रेफरेंस। केस चलने के दौरान कोई भी क्वेश्चन ऑफ लॉ अराइज होता है किसी एक्ट को लेके, किसी सेक्शन को लेके, उसकी वैलिडिटी को लेके, तो जो लोअर कोर्ट होगा वो हाई कोर्ट के पास रेफरेंस के लिए केस भेज सकता है कि हाई कोर्ट इसमें अपनी ओपिनियन दे। तो ये तो रेफरेंस हो गया। उसके अलावा रिव्यू भी होता है। रिव्यू कब होता है कि कोई जजमेंट आ गया तो उस जजमेंट के आने के बाद उस जजमेंट के अंदर, जजमेंट में आपको लगता है कोई एरर है on the face of the record या आपके पास कोई एविडेंसेस नहीं थे जो अब हाथ लगे हैं, तो आप उस जगह पे जजमेंट का रिव्यू करवा सकते हैं। उसके अलावा आप रिवीजन के लिए भी जा सकते हैं कि कोर्ट में आप रिवीजन के लिए भी जा सकते हैं डिसीजन आने से पहले भी और बाद में भी। उसी तरीके से आप अपील के लिए भी जा सकते हैं। अपील के लिए भी आप के लिए भी केस पूरे तरीके से डिसाइड होने के बाद भी जा सकते हैं और केस चलने के दौरान भी जा सकते हैं। अपील जो है वो ऑर्डर की भी हो सकती है और आमतौर पे अपील जो है डिक्री के अगेंस्ट करी जाती है। तो अब मान लीजिए कि किसी केस के अंदर जजमेंट आ गया, तो जैसा हम लोगों ने जाना है कि जजमेंट आने के पंद्रह दिन के अंदर डिक्री को ड्रॉ किया जाता है। डिक्री क्या होती है? देखिए जजमेंट के अंदर कोर्ट जो होता है पूरे केस का एक्सप्लेनेशन देता है कि क्या-क्या कोर्ट की फाइंडिंग्स थी, क्या-क्या इश्यूज थे, क्या-क्या प्लीडिंग्स थी पार्टीज के बीच में। डिक्री जो होती है ये जजमेंट का एक ऑपरेटिव पार्ट होता है कि इसके अंदर करना क्या है वो डिक्री के अंदर होता है। इसको डिफाइन किया गया है सेक्शन टू सब सेक्शन टू CPC के अंदर। अब डिक्री आ गई, अब डिक्री आने के बाद भी इसकी एक फाइनल स्टेज आती है, वो है एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री। अब जो डिक्री के अंदर कोर्ट का फैसला आया है इसको एनफोर्स करवाना, इसकी इन्फोर्स के लिए अलग से कोर्ट में एप्लीकेशन दी जाती है। ये डिस्कस है आपके ऑर्डर 21 ऑफ CPC के अंदर।